कह दिए कि इतना बदमाशीन बिया जे कुछ पैसा बच जात रहे ओकरा चलते ई चाल चललक यही सब माँ बोली।
नमस्कार। तो आज हम
बाबूजी अथी।
देखने जा रहे हैं ग्राफिक्स के अंदर सर्किल के प्रोग्राम के बारे में। हम सर्किल का प्रोग्राम कैसे डेवलप करेंगे और इसके फंक्शन का कैसे यूज़ करेंगे। तो लास्ट में मैंने जैसे आप लोग को रेक्टेंगल के बारे में बताया था और रेक्टेंगल के प्रोग्राम के बारे में, तो अब रेक्टेंगल का प्रोग्राम जूमिंग ऑफ रेक्टेंगल को मैंने समझा भी दिया था लास्ट में। तो उसी तरह से आज हम एक Circle Function के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि सर्किल का जो प्रोग्राम है, सर्किल अगर हम ड्रॉ करना चाहते हैं तो सर्किल को ड्रॉ करने के लिए graphics dot H header file के अंदर हम लोगों को एक फंक्शन मिलता है जिसका नाम है Circle Function. इस Circle Function में हम लोगों को तीन पैरामीटर्स का यूज करना होगा, इंट इंट इंट। तो पहला जो इंट है वो एक्स कोऑर्डिनेट का वैल्यू होता है, दूसरा इंट वाई कोऑर्डिनेट का वैल्यू होता है और तीसरा है the radius of the circle. तो ये जो एक्स और वाई कोऑर्डिनेट है ये सर्किल के सेंटर का कोऑर्डिनेट्स होगा। तो हम लोग जैसे बचपन में स्कूल्स में जैसे पढ़ते हैं सर्किल ड्रॉ करने के लिए कि हमारे पास जैसे सर्किल का सेंटर मिल गया और हम सेंटर से रे, रेडियस को यूज करते हुए एक सर्किल को ड्रॉ कर लेते हैं। जैसे कॉम्पास वगैरह से बच्चे जो स्कूल में यूज करते हैं कि जैसे सेंटर और रेडियस का यूज करके सर्किल ड्रॉ करते हैं, सेम उसी तरीके से ये फंक्शन काम करता है। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे ये मैंने बनाया हुआ है एक्स कोऑर्डिनेट है, ये वाई कोऑर्डिनेट है। यहाँ पे ये मैंने एज्यूम किया कोई भी सेंटर का पॉइंट एक्स वाई, मैंने यहाँ पे वैल्यू लिया है 100x और 100y। तो एज्यूम करते हैं ये 100x है और ये y का 100। तो यहाँ पे ये पॉइंट मिला हमको 100 100 पे x और y, ये सर्किल का सेंटर हो गया। और रेडियस मैंने लिया 150, तो ये यहाँ से 100 पे ये जो हमारा है ये x 100 है और ये y यहाँ पे 100 है, तो 150 रेडियस है। तो ये इधर से 150 तक जाएगा और इधर से इधर 150, यहाँ से यहाँ 150, यहाँ से यहाँ 150, तो ये 150 चारों तरफ हो गया रेडियस के फॉर्म में और ये इसको ये एक सर्किल ड्रॉ हो जाएगा। ओके, तो ये बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए। और इसका प्रोग्राम यहाँ पे मैंने बनाया है, इसको आप देख सकते हैं कि सर्किल का फंक्शन यूज किया हुआ है यहाँ पे, कोऑर्डिनेट सेंटर्स 200 200 और रेडियस 150 का। तो 200 200 पॉइंट्स ये हमारा एक्स और ये वाई, ये पॉइंट हमारा 200 और ये 200, 150 जाएगा तो 150 इधर से इधर जाने का मतलब है कि ये यहाँ पे 350 तक, इधर भी जाएगा 50 तक, क्योंकि इधर जब जाएगा तो इधर ये 200 है और इधर x का मान घटता है, तो इधर जब x की वैल्यू घटेगी तो यहाँ इसमें से 200 में से 150 घटेगा तो ये 50 तक जाएगा। उसी तरह से ऊपर में y का वैल्यू घटता है तो यहाँ पे y 50, यहाँ पे 350। तो इस तरीके से ये सर्किल ऐसे 150 150 के रेडियस पे ये सर्किल ड्रॉ हो जाएगा। तो क्लियर है, किसी को कोई परेशानी नहीं होगी। और अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत हो तो कल मैं लाइव आऊँगा, कल क्वेरीज करेंगे हम लोग। किसी को भी कोई दिक्कत होगी तो कल क्वेरीज करेंगे डेढ़ बजे से, यूट्यूब पे ही लाइव रहूँगा मैं। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं लाइव, लाइव अवेलेबल नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरीज दे सकते हैं, मैं उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करूंगा। तो आप इसको देखें और इस पर मैंने कुछ प्रोग्राम दिए हैं, आप इसको करें। ये रेक्टेंगल के अंदर सर्कल, सर्कल के अंदर रेक्टेंगल, और यहाँ पे ये ओलंपिक सिंबल, तीन रेक्टेंगल डिफरेंट कलर्स के, उसके नीचे दो रेक्टेंगल डिफरेंट कलर्स के, यहाँ पे ट्रायंगल के अंदर सर्कल, एंड ये जूमिंग ऑफ रेक्टेंगल जैसा, सॉरी जूमिंग ऑफ सर्कल जैसा जूमिंग ऑफ रेक्टेंगल है उसी तरीके से जूमिंग ऑफ सर्कल्स होगा। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको रेडियस को सिर्फ चेंज करते रहना है, कोऑर्डिनेट सेंटर्स वही रहेंगे जो रहते हैं, जो आप एक बार लेंगे वही सेंटर ऑफ कोऑर्डिनेट रहेगा, रेडियस को ज़्यादा या कम करना है। और आपको एक प्रोग्राम मैंने यहाँ पे और लिखा हुआ है, draw a circle which moves on whole screen, मतलब एक सर्किल बने जो यहाँ मूव करे, यहाँ मूव करे, ऐसे मूव करे, पूरे स्क्रीन पे ये मूव करते रहना चाहिए। इसमें थोड़ा सा एनिमेशन का काम आएगा, लेकिन ये आसान है, बहुत कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको। थोड़ा सा अगर आप अपना लॉजिक यूज़ करेंगे तो ये आप सॉल्व कर सकते हैं। फिर भी अगर दिक्कत होगी तो इस प्रोग्राम को मैं नेक्स्ट लेक्चर में समझाऊंगा, तो आप इसको करें और करके बताएं, किसी को कोई भी दिक्कत होगी तो उस दिक्कत को मैं सॉर्ट आउट करूंगा। और कल डेढ़ बजे हम लाइव रहेंगे यूट्यूब पे, तो आप अपनी क्वेरीज कर सकते हैं। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन भी के लिए गए बेल बटन को प्रेस कर लें और लाइक करें हमारे इस वीडियोस को। ओके, और लिंक मैंने यहाँ पे दे दिया डिस्क्रिप्शन सेक्शन में, जो अगर पीडीएफ आपको इसकी चाहिए होगी, ये जो हमने जो पढ़ाया मटेरियल, तो आप वहाँ से इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।